Afternoon and welcome to my YouTube channel Prayag Point. दोस्तों in this video we will discuss about AU, UG and PG cut off for 2022 admission. दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद को लेकर के बहुत सारे छात्रों के मन में जो भी क्वेश्चन है आपका, जो भी डाउट है, यहाँ पर पूरा क्लियर होने वाला है। सो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और जो चीज़ें मैं बताऊंगा उसको थोड़ा सा नोट डाउन करते जाइएगा ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएँ। पहला चीज़ ये है, बहुत सारे छात्र छात्राओं का कमेंट्स आ रहा था, बहुत सारे साथ छात्र मैसेज भी कर रहे थे और कई सारे छात्रों ने कॉल भी किया। सो सबसे पहले मैं उनको बता देना चाहता हूँ कि जो यूजी कोर्सेज़ की कट ऑफ है इलाहाबाद विश्वविद्यालय की, आप सभी को पता है सीयूटी के द्वारा एंट्रेंस हुआ है और एनटीए ने उसका रिजल्ट भी जारी कर दिया है, बट अभी इसकी कट ऑफ नहीं आई है। ठीक है, यानी कि एयू के लिए अभी मेरिट लिस्ट जारी नहीं हुई है, सीयूटी ने अभी इनको मेरिट लिस्ट सौंपी नहीं है और जैसे ही इनको सीयूटी ने मैरिज मेरिट लिस्ट सौंपी तो वो तुरंत ही अपनी कट ऑफ रिलीज कर देंगे। वहीं पीजी की अगर हम लोग बात करें, क्योंकि पीजी वाले छात्र भी बहुत सारे हैं, इन छात्रों की तो जो है कि कट ऑफ निकलने के बावजूद, कई सारे कोर्सेसों की कट ऑफ निकलने के बावजूद भी प्रवेश को स्थगित कर दिया गया है, यानी पोस्टपोन कर दिया गया है। ठीक है, जिसमें कि 22 तारीख से काउंसलिंग होनी थी और उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। वहीं अब इसकी जो काउंसलिंग है वो 30 तारीख से स्टार्ट करने की प्रक्रिया बताई जा रही है कि 30 यानी कि 30 सितंबर से इसकी प्रक्रिया ऑनलाइन माध्यम से शुरू कर दी जाएगी। तो सबसे पहले आपको मैं कुछ दिखाना चाहता हूं, यहां पर आप लोग देख सकते हैं अक्टूबर के पहले सप्ताह में स्नातक पाठ्यक्रमों में प्रवेश की उम्मीद स्टार्ट, यानी 30 से पीजी की स्टार्ट होगी। आप लोग समझ सकते हैं 30 से पीजी की, और अक्टूबर के पहले सप्ताह में यानी कि 1 2 3 किसी भी दिन से अक्टूबर से भी ये भी स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ मैं आपको कुछ चीज़ें दिखा देता हूँ। दूसरी चीज़ें ये है कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो एयू में स्नातक की प्रवेश परीक्षा है, एयू में स्नातक प्रवेश परीक्षा जो उसकी प्रक्रिया करीब करीब सारी चीज़ें संपन्न करा ली गई हैं और साथ ही जो करीब करीब साथ में एक साथ ही यूजी और पीजी की दोनों की प्रक्रिया शुरू हो सकेंगी। पर स्नातक में प्रवेश के लिए कई विभागों कटाफ भी जारी हो चुके थे, मैंने ये चीज़ें सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। फिर वहीं जो है यूजी कोर्सेज़ की अगर हम लोग बात करें तो यूजी कोर्सेज़ की कट ऑफ भी जैसे ही एयू को मिलेगी वो अपना जो है कट ऑफ तुरंत ही रिलीज कर देंगे। सो फ्रेंड्स, इसमें आप लोगों से ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है कि जिन छात्र छात्राओं का एयू यानी Allahabad University में एडमिशन नहीं हो पाएगा, यानी किसी कारणवश से उनके जो मार्क्स हैं एंट्रेंस में वो कम हैं, तो वो लोग क्या करेंगे? यानी कि जिनका एयू कैंपस में नहीं होगा, मेन कैंपस में नहीं होगा, उन लोगों के लिए भी क्या कोई रास्ता है, कहाँ पे एडमिशन ले, बेस्ट कॉलेज कौन सा हो सकता है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर जानकारी मिलने वाली है। सो दोस्तों चलिए हम लोग अब ये बात कर लेते हैं, यहाँ से कुछ चीज़ें तो डाउट आपकी क्लियर हो जाएंगी। जो पीजी के छात्र हैं उनके लिए कि उनकी जो काउंसलिंग है वो लगभग 30 सितंबर से स्टार्ट हो जाएगी और यूजी की मेरिट लिस्ट भी बहुत जल्द जारी कर दी जाएगी।
ताकि उनकी कट ऑफ भी आ सके। दूसरा क्वेश्चन जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट है दोस्तों कि जिनका मार्क्स कम है, यानी कि C U T entrance test में जिसका मार्क्स कम है, मान लीजिए कि ए you main campus की कट ऑफ ज़्यादा जाती है, आपका मान लीजिए कि 200 प्लस है या 200 से नीचे है और ए यू की कट ऑफ जो है 200 प्लस चली जाती है, 300 प्लस जाती है, तो आप लोग क्या करेंगे, एडमिशन कहाँ लेंगे, कैसे लेंगे, उन सारे छात्रों के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जहाँ पर आपको यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद की हर एक अपडेट, छोटी से लेकर बड़ी अपडेट मिलती रहती है। और जैसे जैसे कोई भी कट ऑफ आएगी हर एक कॉलेज की, चाहे जिससे अफिलिएटेड कॉलेज हो या मेन कैंपस हो, सभी कॉलेज की कट ऑफ आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। यहाँ पर जो क्वेश्चन है कि जिसका ए you main campus में नहीं होगा वो लोग क्या करेंगे, तो आपको बता दें दोस्तों ए you main campus के अलावा इसके बहुत सारे अफिलिएटेड अफिलिएटेड कॉलेज हैं, लगभग 10 या 11 और भी हो सकते हैं, मुझे एग्जैक्ट नहीं है जानकारी, लेकिन इतनी है, अभी रिकॉल नहीं है, बा-, बाकी पता है लेकिन रिकॉल नहीं करो। लेकिन इसके बहुत सारे अफिलिएटेड कॉलेज हैं। अफिलिएटेड कॉलेज में से भी बेस्ट कॉलेज आपको मैं यहाँ पर बताऊँगा कि जो कि आपके सामने दिखाई दे रहा है। CMP degree college भी आपका बेस्ट कॉलेज हो सकता है ए you main campus की तरह। जैसे ए you main campus, सारी चीज़ें ए यू के निर्धारण के द्वारा ही चलती हैं, बट इनका कैंपस अलग है और कुछ नहीं है, ठीक है। ए you main campus से फ़ीस थोड़ी सी ज़्यादा लगती है इनमें, बाकी सारी चीज़ें वही हैं, उसी से निर्धारित है, वही सारी चीज़ें होती हैं। इनकी कट ऑफ जो है ए you main campus से काफ़ी ज़्यादा लो जाती है, यानी आप लोग समझ सकते हैं कि अगर आपका ए यू में नहीं होगा तो अफिलिएटेड कॉलेज में तो हो ही जाएगा। जैसे कि आपको मैंने बताया नाम, एक CMP degree college भी आपका बेस्ट कॉलेज हो सकता है। CMP degree college जो कि है ये कॉन्स्टिट्यूएंट्स कॉलेज है यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद का, ठीक है। और इसमें सारे कोर्सेस अवेलेबल हैं, लगभग लगभग सारे कोर्सेस पीजी के भी, यूजी के भी और एलएलबी तक के सारे कोर्सेस एक से अवेलेबल मिल जाएंगे आपको यहाँ पर CMP degree college में। वहीं दूसरे पर आता है आपका आईएसडीसी यानी कि ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज प्रयागराज। ये भी क्या है, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। ADC, इसका पूरा नाम है इलाहाबाद डिग्री कॉलेज, ये भी क्या है, allahabad university से एफिलिएटेड है। जगत तारा डिग्री कॉलेज हो गया और आपका, अ, एस एस खन्ना डिग्री कॉलेज हो गया, और भी कई सारे इसके कॉलेजेस हैं जो कि इससे एफिलिएटेड हैं और इन सभी की कट ऑफ निकलती है। ध्यान दीजिएगा, इन सभी कॉलेजों की कट ऑफ निकलती है, ये खुद अपनी कट ऑफ निकालते हैं। ए you main campus से इनकी कट ऑफ जो है काफ़ी ज़्यादा लो होती है। अगर आपको बताएं कि इन सभी में से बेस्ट कॉलेज के बारे में, तो बेस्ट कॉलेज के मैंने नाम यहाँ पर तीनों के नाम यहाँ लिख दिए हैं, CMP degree college, ISDC और ADC। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे कॉलेज हैं आपके। अगर आपको इनमें एडमिशन मिल जाता है तो आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि आपका ए you main campus में नहीं हुआ है। अगर आपको सीएमपी मिल जाता है तो बिना हिचकिचाए आप एडमिशन ले लीजिए। आईएसडीसी में मिलता है तो आप वहाँ भी one of the most best college यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद, ठीक है, ये भी एक बहुत अच्छा कॉलेज है यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद के लिए, isdc, तो आप लोग यहाँ भी एडमिशन ले सकते हैं। बस इतना है कि फ़ीस इनकी थोड़ा सा महंगी है, एयू से ज़्यादा है। सो, आप लोगों को ये बताना था फ्रेंड्स, जो कि CMP degree college, IS degree college और ADC degree college की कट ऑफ भी जिनकी जब भी रिलीज होगी एयू मेन कैंपस के बाद होगी, ठीक है। वैसे आप लोगों को परेशान नहीं, आप लोग कोशिश करिए मेन कैंपस में हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, आप एडमिशन ले लीजिए। अगर नहीं होता तो घबराने की कोई बात नहीं है, वेट कीजिए, जब इन कॉलेजों की कट ऑफ निकलेगी तो आपको हमारे चैनल पर इन्फॉर्म किया जाएगा। जो भी कट ऑफ आएगी आपको वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वरना आपकी कट ऑफ मिस हो सकती है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में यही आप सभी लोगों को बताना था। आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके मार्क्स कितने आए हैं और आपको ये कॉलेज मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है। सो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। सो thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।